हेलो एवरीवन, आज हम लोग पढ़ने वाले हैं क्लास टेंथ की हिंदी की बुक से चैप्टर नंबर वन Surdas के पद के MCQs. और I hope कि आपके इन सारे MCQs को कंप्लीट करने के बाद आपके फुल मार्क्स कंफर्म होंगे। तो चलिए पढ़ते हैं आज के MCQs को। तो यहाँ पर सबसे पहला क्वेश्चन है, गोपियों को अकेला छोड़कर कृष्ण कहाँ चले गए थे? तो इसका राइट आंसर है मथुरा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, मधुकर शब्द का प्रयोग किसके लिए हुआ है? तो मधुकर शब्द का प्रयोग हुआ है उद्धव के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गोपियों ने योग रूपी व्याधि किसे देने की सलाह दी है? व्याधि मीन्स पीड़ा, रोग, बीमारी। ओके, तो इसका राइट आंसर है, गोपियों ने योग रूपी व्याधि उसे देने की सलाह दी है जिसका मन चक्री के समान चंचल हो, यानी कि घूमता रहता है जिसका मन। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कवि के अनुसार गोपियों का स्वभाव कैसा है? कवि कौन है? सूरदास जी। तो सूरदास के अनुसार गोपियों का स्वभाव कैसा है? तो उनका स्वभाव है भोला। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उद्धव कृष्ण का कौन सा संदेश लेकर आए थे? उद्धव कृष्ण का योग संदेश लेकर आए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कृष्ण की संगति में रहकर यानी कृष्ण के साथ में रहकर भी कौन उनके प्रेम से अछूते रहे हैं? तो इसका राइट आंसर है उद्धव। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उद्धव के व्यवहार की तुलना किसके पत्ते से की गई है? उद्धव के जो व्यवहार है उनका कंपैरिजन किसके पत्ते से की गई है? तो इसका राइट आंसर है कमल के पत्ते से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गोपियों को कृष्ण का व्यवहार कैसा प्रतीत होता है? गोपियों को कृष्ण का व्यवहार कैसा लगता है? तो उनका व्यवहार गोपियों को छलपूर्ण लगता है, यानी कि वो वादा करते हैं आने की, लेकिन फिर वो वादा अपना नहीं निभाते। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गोपियाँ स्वयं को क्या समझती हैं? गोपियाँ खुद को क्या समझती हैं? तो इसका आंसर है अबला, यानी कि कमज़ोर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गोपियाँ किसके प्रेम में आसक्त हो गई हैं, यानी गोपियाँ किसके प्रेम में पड़ गई हैं? तो इसका राइट आंसर है कृष्ण प्रेम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस पक्षी की तुलना गोपियों से की गई है? वो कौन सी पक्षी है जिसका कंपैरिजन गोपियों से किया गया है, उनका तुलना गोपियों से किया गया है? तो वो है हारिल पक्षी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसने प्रेम की मर्यादा का उल्लंघन किया है? यानी प्रेम की जो मर्यादा है किसने उन्हें लांघा है, किसने उसका उल्लंघन किया है? राइट आंसर है कृष्ण ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, कृष्ण का योग संदेश लेकर कौन आए हैं? सही आंसर है उद्धव।
नेक्स्ट प्रश्न है, उद्धव को बड़भागी किसने कहा है? बड़भागी मतलब बहुत भाग्यशाली। इसका राइट आंसर है गोपियों ने। प्रश्न फिफ्टीन, गुर चाटी ज्यों पागी, इस पंक्ति में, इस लाइन में गुर यानी अर्थात गुड़ किसे कहा गया है? तो इस पंक्ति में गुड़ श्री कृष्ण के प्रेम को कहा गया है। क्वेश्चन सिक्सटीन, गोपियाँ कड़वी ककड़ी किसे कहती हैं? इसका आंसर है उद्धव द्वारा दिए गए योग संदेश को गोपियाँ कड़वी ककड़ी कहती हैं। क्वेश्चन एटीन, सु तो व्याधि हमको ले आए पंक्ति में व्याधि किसे कहा गया है? व्याधि मीन्स बीमारी। तो इसका आंसर है योग साधना का। जो योग संदेश उद्धव लेकर आते हैं गोपियों के पास, उस योग संदेश को ही गोपियाँ क्या कहती हैं? व्याधि कहती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, गोपियों के अनुसार पहले से ही चतुर कौन था? इसका राइट आंसर है श्री कृष्ण। गोपियों के अनुसार श्री कृष्ण पहले से ही चतुर थे। प्रश्न ट्वेंटी, सूरदास ने किस भाषा में साहित्य की रचना की है? यानी ये जो पद लिखा है सूरदास ने, उन्होंने किस भाषा में लिखा है? इसका राइट आंसर है ब्रज भाषा। क्वेश्चन ट्वेंटी वन, पुर इनी पात रहत जल भीतर तारस देह न दागी, प्रस्तुत पंक्ति में कमल के पत्ते की क्या विशेषता बताई गई है? पुरइनी पात रहत जल भीतर यानी कमल का पत्ता जल के भीतर रहता है, तारस देह न दागी, फिर भी उनके देह में, उनके शरीर में पानी का एक दाग भी नहीं लगता। इस पंक्ति में, इस लाइन में कमल के पत्ते की क्या विशेषता बताई गई है, क्या खूबी बताई गई है? इसका आंसर है कमल के पत्ते पर पानी का कोई प्रभाव नहीं पड़ता, कोई इफेक्ट नहीं पड़ता, वो पानी के ऊपर रहता है लेकिन फिर भी पानी की एक बूंद भी उसे नहीं लगती। प्रश्न ट्वेंटी टू, गोपियों का मन चुराकर कौन ले गया? इसका आंसर है श्री कृष्ण। प्रश्न ट्वेंटी थ्री, श्री कृष्ण के मित्र का क्या नाम है जो गोपियों को योग का संदेश देता है? तो गोपियों के पास श्री कृष्ण के तरफ से योग संदेश लेकर कौन आते हैं? इसका आंसर है उद्धव। ओके। प्रश्न ट्वेंटी फोर, अपने आप को भोली और अबला कौन समझता है? आंसर है गोपियाँ।
प्रश्न ट्वेंटी फाइव, गोपियों ने हरि यानी श्री कृष्ण की तुलना किससे की है? यहाँ पर होगा हारिल की लकड़ी से। ओके, जो हारिल पक्षी होता है वो अपने पंजों में लकड़ी को दबाए रखता है। तो गोपियों ने हरि कृष्ण की तुलना, हरि श्री कृष्ण की तुलना हारिल की लकड़ी से किया है उन्होंने। जिस तरह से हारिल अपने पंजों में लकड़ी को दबाए रखता है, उसी तरह से गोपियाँ श्री कृष्ण को अपने मन में रखे हुए हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, मन चक्री से क्या अभिप्राय है? तो इसका आंसर है मन की अस्थिरता, यानी मन एक जगह नहीं है, वो कभी इधर जाता है कभी उधर जाता है। प्रश्न ट्वेंटी सेवन, काव्य ग्रंथ सुरसागर के जिस भाग में उद्धव गोपियों को योग संदेश देते हैं वो भाग किस नाम से जाना जाता है? इसका आंसर है भ्रमर गीत। प्रश्न ट्वेंटी एट, सूरदास अबला हम भोरी गुर चाटी ज्यों पागी पंक्ति में गोपियों ने कृष्ण के प्रति अपने प्रेम को बताते हुए अपनी स्थिति किसके समान बताई है? इसका आंसर है गुड़ से चिपकी चींटी के समान। यहाँ पर लिखा भी है कि सूरदास अबला हम भोरी, यानी सूरदास कहते हैं कि गोपियाँ कहती हैं कि हम तो अबला हैं, हम तो भोली हैं, यानी हम कमज़ोर हैं, हम भोली हैं। जिस तरह से गुड़ से चींटी चिपक जाती है, उसी तरह से हम श्री कृष्ण के प्रेम में पड़ गई हैं। ठीक है। प्रश्न ट्वेंटी नाइन, मन की मन ही मांझ रही का अर्थ क्या है? इसका आंसर है मन की बात मन में ही रहना। प्रश्न थर्टी, गोपियाँ सोते जागते रात दिन किसका ध्यान करती हैं? आंसर है श्री कृष्ण का। प्रश्न थर्टी वन, गोपियाँ किससे गुहार लगाना चाहती हैं, किसको पुकारना चाहती हैं, किसको रक्षा के लिए पुकारना चाहती हैं? तो गोपियाँ कृष्ण से गुहार लगाना चाहती थीं। प्रश्न थर्टी टू, सूरदास के उपास्य देव कौन थे? इसका आंसर है श्री कृष्ण। प्रश्न थर्टी थ्री, गोपियाँ कौन सी बात किसे बताना चाहती थीं? इसका आंसर है गोपियाँ अपने मन की बात श्री कृष्ण से कहना चाहती थी, यहाँ पर श्री कृष्ण होगा। ओके। प्रश्न थर्टी फोर, कवि सूरदास के गुरु कौन थे? इसका आंसर है वल्लभाचार्य। प्रश्न थर्टी फाइव, सूरदास अबला हम भोरी गुर चाटी ज्यों पागी, इस पंक्ति में निहित अलंकार बताइए। इसका आंसर है दृष्टांत।
प्रश्न थर्टी सिक्स, बीथा शब्द का तत्सम रूप लिखिए। बीथा एक संस्कृत वर्ड है, इसका हिंदी रूप लिखना है, तो इसका आंसर है व्यथा। प्रश्न थर्टी सेवन, जकरी शब्द का क्या अर्थ है? इसका आंसर है रटना। प्रश्न थर्टी एट, गोपियों के अनुसार सच्चा राजधर्म क्या है? इसका आंसर है प्रजा का पालन, सुखों का ध्यान रखना, बिल्कुल ना सताना। यानी गोपियों के अनुसार सच्चा राजधर्म वो है जिसमें राजा प्रजा का पालन करे, उनके सुखों का ध्यान रखे और उन्हें बिल्कुल न सताए। प्रश्न थर्टी नाइन, सूरदास का जन्म कब हुआ? आंसर है सन चौदह सौ अठहत्तर में, यानी फोर्टीन सेवेंटी एट में। प्रश्न फोर्टी, प्रीति नदी किसके लिए प्रयोग किया गया है? यानी प्रेम की नदी किसके लिए प्रयोग किया गया है? आंसर है श्री कृष्ण के लिए। प्रश्न फोर्टी वन, गोपियाँ सोते जागते रात दिन किसका ध्यान करती हैं? आंसर है श्री कृष्ण का। प्रश्न फोर्टी टू, पुराने ज़माने के लोगों को भला क्यों कहा गया है? इसका आंसर है दूसरों की भलाई करने के कारण। प्रश्न फोर्टी थ्री, गोपियाँ क्या प्राप्त करना चाहती हैं? आंसर है अपना मन। प्रश्न फोर्टी फोर, पद के रचयिता कौन है? आंसर है सूरदास। प्रश्न फोर्टी फाइव, सूरदास जी किस भक्ति धारा के कवि थे? इसका आंसर है सगुन भक्ति धारा। ओके, तो आई होप अगर आप इतना MCQs कंप्लीट कर लेते हैं तो आपके मार्क्स बहुत अच्छे आएंगे और होप कि आपके मार्क्स फुल मार्क्स आए। वीडियो पसंद आई है तो लाइक एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में एक नए चैप्टर के साथ। Thank you.